Income From House Property की अगर बात करें तो लगभग सभी सेक्शंस हम इसमें अपने कर चुके हैं, ठीक है। टोटल थ्योरी जो है वो लगभग ख़त्म हो गई, टोटल नहीं लगभग ख़त्म हो गई। एक तो छोटे छोटे से पॉइंट हैं वो हम, आ, क्वेश्चन करते हुए ही सॉल्व कर लेंगे, सीख लेंगे। आज क्या करना है, Numericals करने हैं। मैंने क्वेश्चन नंबर आपको 1 करा दिया, 2 करा दिया, 3 करा दिया, 4 करा दिया, यहाँ तक के जो भी क्वेश्चंस हैं वो आपको मैं करा चुका हूँ। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा देखते हैं, कुछ मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस करेंगे। मॉडरेट लेवल यानी कुछ हल्का सा लेवल बढ़ाएंगे हम, हाई लेवल नहीं, हल्का सा लेवल बढ़ रहा है बस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 5 आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा, हिंदी और इंग्लिश में दोनों में है। अगर हिंदी में ही पढ़ना है तो पहले एक बार पॉज कर लो वीडियो को, पढ़ लो इसे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 5, <clears throat> mister Ram owns a house property. Mister Ram जो एक मकान स्वामी, मकान के स्वामी हैं। Its annual letting value is 80,000 rupees. उन्होंने बताया कि उसकी एनुअल लेटिंग वैल्यू जो है वो 80,000 रुपीज़ है। During the previous year it was let out to a tenant. एक किराएदार को वो दी गई है पिछले वर्ष में, जिसका मंथली किराया आता है 7,000 रुपये प्रति महीना, ठीक है। He claimed the following expenses actually incurred by him. उसने जो खर्चे करे हैं उसके लिए वो क्लेम मांगता है, क्लेम करता है, कह रहा है कि भैया हमें खर्चों की डिडक्शन दे दो। आप बताओ सोच करके क्या इन खर्चों की डिडक्शन मिलेगी। वन बाय वन करके हम पढ़ रहे हैं। पहला मांग रहा है वो म्यूनसिपल टैक्स दिया मैंने 8,000 रुपये का, मुझे खर्चे की डिडक्शन दे दो। दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, अलाउड है। Second, expenses for recovery of rent of rupees six hundred rupees. छः सौ रुपये ना मेरे खर्च हो गए रिकवरी ऑफ रेंट करने में। मतलब ये कि, अ, रेंट जिन पर पेंडिंग था किराएदारों पर, उनसे मैंने किराया वसूलने की कोशिश करी, तो उस कोशिश में जो मैंने रिकवरी करी पैसे की, रेंट की, जो पेंडिंग रेंट था उसमें मेरे खर्च हो गए 600। तो इसके लिए कोई डिडक्शन आपको अलाउड नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है maintenance allowances paid to step mother. Step mother यानी सौतेली माँ को 12,000 रुपये एनुअली वो भेजते हैं, 12,000 annually, which was a charge on the property according to his father's will. वो ये कह रहे हैं कि वो उसके ऊपर मतलब एक तरीके से खर्चा था उसके पिताजी की वसीयत के अकॉर्डिंग। अब भाई मैं अपनी मम्मी को, कोई भी मम्मी हो, सौतेली हो चाहे रियल मदर हो, मैं उन्हें पैसा वैसा भेजता हूँ, गवर्नमेंट इस बात की थोड़ी मेरे को डिडक्शन दे देगी, ये भी अलाउड नहीं होगा। The house remained vacant for 1 month during the previous year. पिछले साल में एक महीने जो है ना हाउस खाली रहा, वैकेंट रहा। Find out income from house property for the assessment year 2020 और 21। इन्होंने ये मांगा है। क्या करोगे? सबसे पहले आप देखोगे कि आपकी जो इन्होंने Annual Value बताई है, क्या बताई है Annual Value, वो बता दी इन्होंने 80,000 रुपये, ठीक है। ये ईयरली बताई गई है, Annual Value बताई है इन्होंने। Actual Rent कितना है, Actual rent कितना है जरा देखो ध्यान से, सात हज़ार रुपये प्रति माह है। बारह महीने का काउंट नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि जो पिछले साल में रेंट है वो एक महीने हमारा मकान खाली रहा तो हमें ग्यारह महीने का रेंट मिला होगा सेवेंटी सेवन थाउजेंड, ठीक है, सेवेंटी सेवन। अब अगर इन दोनों की मैं बात करूं तो इन दोनों में से जो कम होगा या जो ज़्यादा होगा डिपेंड करता है Actual Rent पर। अगर Actual Rent हमारा कम है तो क्या वो ड्यू टू वैकेंसी है, ये सारे प्रोविजंस मैं आपको करा चुका हूँ। अगर Actual Rent कम है तो क्या वो ड्यू टू वैकेंसी है, वही हमारी ग्रोस Annual Value हो जाती है। अब ये सेवेंटी सेवन थाउजेंड ही था, देखो Actual Rent कम है और ड्यू टू वैकेंसी है, ड्यू टू वैकेंसी भी है, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, इसे हम अपनी ग्रोस Annual Value मान लेंगे। क्लियर है यहाँ तक का पॉइंट? बिल्कुल होगा सर। क्या करेंगे, सॉल्यूशन नंबर फाइव है ना, लेट आउट प्रॉपर्टी का केस देख रहे हैं हम। सबसे पहले ग्रोस Annual Value कितनी रख लेंगे हम सर, इसकी ग्रोस Annual Value seventy seven thousand rupees. उसके बाद हम दो चीज़ें माइनस करते हैं। क्या माइनस करते हैं सर, दो चीज़ें पता तो है आपको। एक हम माइनस करते हैं म्यूनिसिपल टैक्स और दूसरी चीज़ हम माइनस करते हैं अनरियलाइज्ड रेंट। अनरियलाइज्ड रेंट का तो कोई चक्कर ही नहीं है, म्यूनिसिपल टैक्स इसमें है, ठीक है, म्यूनिसिपल टैक्स इसमें है, कितना है वो एक सेकंड चेक कर लेते हैं। आठ हज़ार रुपये का इन्होंने म्यूनिसिपल टैक्स इन्होंने यहाँ पर बताया, आठ हज़ार रुपये का, बाकी कुछ नहीं है। क्या आ जाएगा, एन ए वी आ जाएगी, ठीक है। माइनस करेंगे कितना आएगा ये, सिक्सटी नाइन थाउजेंड रुपीज़। उसके बाद लेस करनी होती है हमें क्या, डिडक्शंस हैं जो अंडर सेक्शन, कौन सा सेक्शन है जरा ध्यान से सोचो, ट्वेंटी फोर, अंडर सेक्शन ट्वेंटी फोर, ये मैंने आपको सब सेक्शंस करवाए हुए हैं। वन में thirty percent of N A V minus कर देंगे, सिक्सटी नाइन थाउजेंड का थर्टी परसेंट निकाल लेंगे जो कि आ रहा है बीस हज़ार सात सौ रुपये। और एक डिडक्शन और मिलती है इंटरेस्ट ऑन लोन की, बट इसमें नहीं है तो हम भी नहीं दिखाएंगे। माइनस करो, आंसर लाओ, खत्म क्वेश्चन। अड़तालीस हज़ार तीन सौ, forty eight thousand three hundred rupees की क्या आ रही है ये, Income From House Property आ रही है, ठीक है। इतना ही करना था हमें क्वेश्चन में। फटाफट से कॉपी करें, नोट करें, स्क्रीनशॉट लें, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर <clears throat> six करेंगे।
अगर प्रोविजंस वाली वीडियोस आपने नहीं देखी हैं तो वो देखनी ज़रूरी हैं, तभी आप न्यूमेरिकल कर पाएंगे। ध्यान रखें इस बात को, न्यूमेरिकल तभी हो पाएंगे जब आपने अपने प्रोविजंस की जो वीडियोस हैं वो अच्छे से देखे हों, आपने सारे सेक्शंस पढ़े हों। अदरवाइज़ आप सोचते रहेंगे ये अमाउंट क्यों माइनस करी, ऐसे क्यों हुआ, वैसे क्यों हुआ। अब ये सारी डिटेल में बातें यहाँ तो बताई जाएंगी नहीं, उनके लिए सबके लिए लेक्चर्स पड़े हुए हैं, आप लोग देखें उसे, ठीक। क्वेश्चन नंबर 6 मिल जाएगा आपको। मिस्टर जोसेफ, ओहो जोसेफ आ गए जी, owns a house which is let out for residential purpose. उनके पास में एक मकान था जो उन्होंने किराए पर दिया हुआ था रेजिडेंशियल पर्पस के लिए। हमने ही किराए पर दे रखा है तो वो किसी भी पर्पस के लिए हो, हमने तो किराए पर दे रखा है तो हमारे लिए let out हो गया। The construction of the house was completed in June 2016। Important बात है ये, ध्यान रखें, इसमें इंटरेस्ट ऑन लोन का चक्कर आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्होंने बोला है जो कंस्ट्रक्शन है हाउस का वो क्या हुआ है, कंप्लीट हुआ है कब, इन जून 2016, ठीक। 2016 में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है, मकान बनकर इनका तैयार हुआ था। The annual letting value of the house is 96,000 rupees. Annual letting value कितनी है हाउस की, 96,000 रुपीज़। ध्यान रखेंगे इसे भी, हालांकि क्वेश्चन स्क्रीन पे आता रहेगा। म्यूनिसिपल टैक्स भी पेड कराया उन्होंने 20,000 रुपये का। He spend 24,000 on white washing. सफ़ेदी कराने पर उन्होंने, मतलब सफ़ेदी से मतलब है, आ, पेंट वगैरह कराना, मान लो यहाँ पर बेसिकली पेंट वगैरह कराने पर उन्होंने 24,000 रुपये का खर्चा कर दिया। भाई इसकी तो डिडक्शन नहीं मिलेगी। देखो जो 30% एन ए वी मिलता है वो इन्हीं बातों का तो मिलता है, अलग से आपको डिडक्शन नहीं मिलेगी। खर्च करें इन्होंने, कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। ऑन 1/4/2014, यानी कि 1 अप्रैल 2014, he had borrowed 30,000 rupees on pronote at 12% interest. उन्होंने एक, अ, उधार पर पैसा लिया है, बोरो मतलब उधार लेना, 30,000 रुपये का उन्होंने उधार लिया अमाउंट 12% इंटरेस्ट के साथ, जो कि पर एनम होगा, and spend it in on the construction of the house. और इस लोन को उन्होंने खर्च करा था, इस पैसे को खर्च करा था कंस्ट्रक्शन पर, जो घर का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ठीक है। अलाउड हो जाएगा ये, कोई दिक्कत नहीं है। जो इसका मतलब कंस्ट्रक्शन हम स्टार्ट कब से मानेंगे, कंस्ट्रक्शन जो स्टार्ट हुआ है 1 अप्रैल 2014, यानी फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2014 से मानेंगे। और उसके बाद में कह रहे हैं nothing has been has been repaid out of this loan so far. So far का मतलब अभी तक, अभी तक इन्होंने कुछ भी उसमें से अमाउंट पेड नहीं करी है। आगे बोल रहे हैं Joseph earns a salary of 20,000 per month. Joseph ना सैलरी भी कमाते हैं, पर मंथ है उनकी सैलरी।
सैलरी है उनकी पर मंथ, कितनी कमाते हैं भाई पर मंथ? बीस हज़ार रुपये महीना कमाते हैं। सर सैलरी तो पढ़ा ही नहीं है अभी, हाँ कोई बात नहीं, करा देंगे इसे भी। He has a scooter for going to office and spend spends for petrol, खर्चा करता है भैया वो, एवरेज है उसका खर्चा एक हज़ार रुपये पर मंथ। स्कूटर के लिए डिडक्शन मिलेगी क्या? नहीं मिलेगी यार, तुम अपने खर्चे कर रहे हो, डिडक्शन मांग रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। डिडक्शन बस दो ही अलाउड है, पहला थर्टी परसेंट ऑफ एन दूसरा है डिडक्शन आपका कौन सा है, इंटरेस्ट ऑन लोन का, ठीक है। आगे उन्होंने बोला है यहाँ पर compute his income from house property and also his total income for the assessment year 2020 and 21। Clear है यहाँ तक की बात? जी सर। चलो तो फिर क्या करना है हमें, इसमें सैलरी भी निकालनी है और Income From House Property भी निकालनी है। सर सैलरी तो सिखाई ही नहीं, तो इसने इतनी बड़ी बातें मांगी भी कहाँ हैं, बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं, ख़त्म कर डालते हैं। जी ए वी कितना आ जाएगा, Actual Rent उन्होंने हमें दिया हुआ नहीं है, ग्रोस Annual Value जो इन्होंने दी हुई है मान लेंगे नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ हमारी क्या हो गई, ग्रोस Annual Value हो गई, ठीक। उसके बाद हम क्या करेंगे, ऊपर आप लिख सकते हो जो भी लैंग्वेज आपको लिखनी है, जो भी से मतलब है computation of income from house property. अगर पिछले क्वेश्चन में कंप्यूटेशन नहीं लिखा हुआ था तो लिख लेना, कंप्यूटेशन होती है ये जो हम कर रहे हैं सॉल्यूशन, उसका जो टाइटल है हमें देना पड़ता है computation of income from house property that is let out. Let out वाली प्रॉपर्टी तो उसे देखेंगे, ठीक है। इसमें से माइनस करेंगे जो इन्होंने म्यूनिसिपल टैक्स पेड करा है, कितना पेड करा है इन्होंने म्यूनिसिपल टैक्स पेड करा है, बीस हज़ार रुपये का। अनरियलाइज रेंट है नहीं क्वेश्चन में, एन ए वी आ जाएगा सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। उसके बाद में हम यहाँ से लेस करेंगे डिडक्शंस जो होती हैं आपकी अंडर सेक्शन ट्वेंटी फोर। यही है क्वेश्चन अभी तक तो। उसके बाद में हम इन्हें दो डिडक्शन दे देंगे, पहली थर्टी परसेंट ऑफ एन ए वी और दूसरा जो इन्होंने लोन लिया हुआ है उस लोन की जो ब्याज की रकम है उसकी बात करेंगे, इंटरेस्ट ऑन लोन जो इन्होंने खर्चा कर रखा है लोन वगैरह के ब्याज पर, वो हम देखेंगे। इनकी डिडक्शन माइनस करने के बाद हम पहुंच जाएंगे अपने आंसर पर, जो होगा हमारा income from house property. Deduction कितनी आएगी सर, डिडक्शन निकाल लो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, इस वैल्यू का थर्टी परसेंट निकालेंगे बाईस हज़ार आठ सौ।
माइनस कर देना भाई। और इंटरेस्ट ऑन लोन का चक्कर रह गया बस, ठीक। इंटरेस्ट ऑन लोन समझो, interest on loan, interest on loan कैसे आएगा सर? देखो मैंने तुम्हें बता रखा है इंटरेस्ट ऑन लोन ना दो तरीके का निकालना होता है हमें, एक तो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड और एक post construction period. Pre construction मतलब जब मकान बन रहा था, चल रहा था उसके टाइम का, ठीक है ना। और अब pre construction clear, post construction मतलब पिछले साल भी अगर तुमने कोई ब्याज दिया तो वो भी हमें देखना पड़ेगा। अब हमें दो निकालने हैं, एक तो हमें इंटरेस्ट ऑन निकालना है प्रीवियस ईयर का। तो अभी तक तो इन्होंने तीस हज़ार रुपये में से कुछ पेड नहीं करा था, लोन इन्होंने कितने का लिया हुआ था, तीस हज़ार का, और बारह प्रतिशत की उस पर ब्याज की दर थी। तो प्रीवियस ईयर के लिए जो इंटरेस्ट है, interest for interest on loan for previous year कितना आ जाएगा, तीस हज़ार का बारह प्रतिशत हम निकाल लेंगे, ठीक, छत्तीस सौ रुपये की अमाउंट आएगी फॉर प्रीवियस ईयर। और for pre construction period, pre construction period उसके लिए कैसे निकालेंगे सर? उसके लिए यहाँ देखो इन्होंने, मैंने तुम्हें बताया हुआ है मकान स्टार्ट कब हुआ था बनना, यहाँ देखो लोन लिया हुआ है एक अप्रैल दो हज़ार चौदह, तो एक अप्रैल दो हज़ार चौदह ये मानो, ठीक है, यहाँ से यहाँ, यहाँ और यहाँ, ये आपका चौदह पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह सोलह हो जाएगा, सोलह सत्रह हो जाएगा। सर क्या कर रहे हैं हम, हम देख रहे हैं इंटरेस्ट ऑन लोन, यानी प्री कंस्ट्रक्शन पहले हम पीरियड देख रहे हैं। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड हमें पता लग जाएगा तो हम उसमें टोटल देखेंगे इंटरेस्ट हमने प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का कितना दिया था, जितना भी दिया था उसका वन फिफ्थ जो है ना वो क्या हो जाएगा, हमें उसकी रिडक्शन अलाउड हो जाएगी। दोनों को प्लस करेंगे, यहाँ ले आएंगे, ठीक। इसलिए हम देख रहे हैं प्री कंस्ट्रक्शन खत्म कब हुआ है मकान जो बनकर तैयार हो गया था, जून दो हज़ार सोलह, यहाँ पे रहेगा या यहाँ पे, यहाँ तो इकतीस मार्च दो हज़ार सोलह आ जाएगी, ध्यान से सोचो। उसके बाद में सोलह में जब जाओगे तुम तो तीस जून तक की बात कर रहे हैं, मान लो यहाँ जून आ गई, तीस जून दो हज़ार सोलह, ठीक। तीस जून दो हज़ार सोलह वाले ईयर को तो छोड़ देंगे, इस ईयर को काउंट नहीं करेंगे, immediately preceding the previous year करते हैं, तो ये पूरा का पूरा ईयर हो जाएगा, है ना। ये वाला जो है ये पूरा पीरियड होगा यहाँ से यहाँ तक का, तो बारह महीने का एक पीरियड हो गया, बारह महीने का एक पीरियड हो गया, यानी कि टोटल टू ईयर का, दो सालों का इन पर क्या लगाना चाहिए, ब्याज लगाना चाहिए, ठीक है। ब्याज दो सालों का लगेगा, मतलब ये तीस हजार और उधर ही कर देते हैं, चलो बारह परसेंट और मल्टीप्लाई बाय कितना करोगे, दो ईयर का ही तो है, टू ईयर्स का है तो टू ईयर कर लो। अगर मंथली निकालना है तो पहले अपॉन ट्वेल्व करना पड़ेगा, फिर मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फोर करना पड़ेगा। अब ट्वेंटी फोर अपॉन ट्वेल्व भी तो भाई दो ही होता है, तो हमने वही कर दिया, एक दो एक दो, ठीक। चौबीस दूनी अड़तालीस, बहत्तर आएगा ये, सेवेंटी टू हंड्रेड आ रहा है टोटल इंटरेस्ट जो आ रहा है। इसे हटा दूँ जरा प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड को, कैसे निकाला स्क्रीनशॉट ले लेना। चलो सेवेंटी टू हंड्रेड जो आ रहा है उसका वन फिफ्थ हमें अलाउड हो जाएगा, ठीक है। इसका हमें वन फिफ्थ अलाउड होगा जो कि होगा चौदह सौ चालीस रुपये, ठीक, चौदह सौ चालीस रुपये हो जाएगा। तो चौदह सौ चालीस रुपये प्री कंस्ट्रक्शन का आ गया, प्लस कर देंगे पाँच हज़ार चालीस, दोनों का टोटल आ रहा है पाँच हज़ार चालीस। ये इंटरेस्ट के लोन की अमाउंट होगी जिसकी तुम्हें गाइज डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है। ये बाईस हज़ार आठ सौ ये इस एन ए वी का है, ये ऊपर कैसे पहुंच गया, नीचे लेके आओ इसे, थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं, ठीक। और पाँच हज़ार चालीस रुपये मिलेगी इंटरेस्ट ऑन लोन की डिडक्शन। कैसे निकला था इंटरेस्ट ऑन लोन, फिर समझ लेना एक बार, आंसर निकाल दूँ ज़रा मैं, पहले चेक कर लेते हैं कोई गड़बड़ तो नहीं करी हमने। अड़तालीस हज़ार एक सौ साठ, ठीक, आंसर सही है हमारा। दोबारा सुन लो, इंटरेस्ट ऑन लोन कैसे आया था। उन्होंने लिया हुआ था लोन घर को बनवाने के लिए, कंस्ट्रक्शन के कार्य के लिए, ठीक है। अब दो सालों का प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड आया हमारा, एक जून से शायद कार्य नहीं, एक अप्रैल दो हज़ार चौदह से शुरू हुआ था, तीस जून दो हज़ार सोलह तक चला था। तो तीस जून वाला जो पीरियड है सोलह सत्रह वाला, वो तो छोड़ देंगे हम। उस पूरे ईयर को छोड़ते हुए जो लास्ट, जो लास्ट प्रीवियस ईयर है, जो लास्ट ईयर है, उस लास्ट ईयर के एंड तक मानते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड। बताया हुआ है मैंने खूब डिटेल में तुम्हें, लास्ट वाली ही वीडियो में ये सारी चीज़ें मैंने क्लियर करी हुई हैं, ठीक है। अब आगे प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का जो इंटरेस्ट है और पोस्ट कंस्ट्रक्शन पीरियड का जो इंटरेस्ट है, दोनों को प्लस करेंगे। बस प्रीवियस ईयर में जितना है उतना ही अलाउड हो जाता है, चाहे तुमने एक हज़ार रुपये दिए हों चाहे दस हज़ार रुपये दिए हों। पोस्ट प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का कितना होता है sir allowed? Pre construction period का होता है आ, जितनी भी अमाउंट आ रही है और जो आपने इंटरेस्ट के रूप में चुकाई है उसका वन फिफ्थ आपको क्या हो जाता है, अलाउड हो जाता है इन इक्वल फाइव इंस्टॉलमेंट। ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। मैं फिर वही कहूँगा बात, अगर आपने देखी हुई है वीडियोस तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। मैं इसे ज़रा कर दूँ रब, मेरे को सैलरी और निकालनी है, है ना। इस क्वेश्चन में इन्होंने सैलरी भी मांगी थी, सैलरी भी दे देते हैं ज़रा इन्हें। सैलरी बताइए उन्होंने कितनी, बीस हज़ार रुपये पर मंथ।
बीस हज़ार रुपये पर मंथ की सैलरी से दो लाख चालीस हज़ार रुपये आए। इसमें से हमें एक डिडक्शन अलाउड हो जाती है, लेस डिडक्शन, जो कि अंडर सेक्शन 16 पढ़ोगे आप, ठीक है। पचास हज़ार रुपये की स्टैंडर्ड डिडक्शन होती है, सैलरी के चैप्टर में पढ़ोगे तुम लोग। अभी मैं नहीं कह सकता कि हाँ ये तुम्हारी समझ में आ गया। इस तरीके से उन्होंने टैक्सेबल सैलरी निकाल रखी है। जिन बच्चों को सैलरी वाला चैप्टर आता है, वो जो सैलरी वाला चैप्टर है उसमें ही ये पचास हज़ार की डिडक्शन अलाउड है, जिसका नाम होता है स्टैंडर्ड डिडक्शन, ठीक है, जिसका नाम होता है स्टैंडर्ड डिडक्शन। पचास हज़ार की डिडक्शन अलाउड होती है, वन लाख नाइन्टी थाउजेंड आ जाएगा इनकम फ्रॉम सैलरी और अड़तालीस एक सौ साठ आ जाएगा Income From House Property. दोनों को प्लस करके इन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पर two lakh thirty eight thousand one hundred sixty, ठीक है, इसे और इसे प्लस करके। क्लियर है इतनी बात? चलो और करें क्वेश्चन इस वीडियो में या अगली वीडियो में करेंगे। हम्म। स्क्रीनशॉट लो, देखते हैं।